नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि पढ़ रहे हैं और वैचारिक पृष्ठभूमि में हमने दोस्तों जैसे कि पहले ही आपको कहा था कि इसको हमने दो भागों में विभाजित किया है। पहला आपका जो हिंदी साहित्य के जो साहित्यकार हैं उनसे रिलेटेड जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो थी, जिसमें हमने भारतीय नवजागरण के बारे में पढ़ा था और आपके भारतेंदु और जो आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे, फोर्ट विलियम कॉलेज था, जिनको हम पहले से पढ़ रहे थे इकाई चार की, वो महत्वपूर्ण चीज़ें पहले भाग में हमने रखी थी। और इसका जो दूसरा भाग था देखिए, उसको हमने जो भी आपके प्रमुख वाद थे, जो हमारा जब से सिलेबस चेंज हुआ उसके बाद जो चीज़ें जोड़ी गई हैं, चाहे आपका अंबेडकर दर्शन हो, लोहिया दर्शन हो, अंबेडकर के बाद आपका गांधी दर्शन हो या नारीवाद हो या मार्क्सवाद हो, ये जो सारी चीज़ें हैं इनको हम दूसरे भाग में रख रहे थे। और इसमें हमने अंबेडकर और गांधी दर्शन के बारे में पढ़ लिया था। आज हम इसमें जो बात कर रहे हैं देखिए, जो राम मनोहर लोहिया जी थे उनके बारे में पढ़ रहे थे, उनका जो दर्शन है, जो लोहिया दर्शन है, उसके बारे में हम इसको आज पढ़ने जा रहे हैं। और अगर आपने अभी तक इकाई चार से रिलेटेड हमारे पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई चार के नाम से जो हमारी वैचारिक पृष्ठभूमि के नाम से प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से discuss किया हुआ है आपके जो भी वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत महत्वपूर्ण तथ्य और महत्वपूर्ण पहलू हैं गांधीवाद के संदर्भ में या अम्बेडकरवाद के दर्शन के संबंध में, तो उन चीज़ों को भी आप वहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही साथ हमने मॉक टेस्ट भी शुरू किया है, तो आप उन मॉक टेस्ट के ज़रिए भी अपनी तैयारियों को और ज़्यादा मजबूती दे सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण चीज़ दोस्तों और है कि Hindi sahitya warta परिवार ने आपके लिए जो 2004 से लेकर के 2020 तक के लगभग प्रीवियस ईयर के पेपर जो थाउजेंड प्रश्न हैं उनकी एक सीरीज़ लाई है जो बहुत ही कम दाम में आपको उपलब्ध करवाई जा रही है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया गया है, आप चाहें तो वहां से उनको डाउनलोड कर सकते हैं। महज 100 या 120 के आसपास वो आपको पड़ जाएंगे और इसमें संपूर्ण व्याख्या भी आपको मिलेगी प्रश्नों के साथ, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि आपको प्रीवियस ईयर पेपर तो मिल जाते हैं लेकिन उनकी व्याख्या का हमेशा अभाव देखने को मिलता है। और Hindi sahitya warta परिवार ने ये कोशिश की है कि आपके लिए जो जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न उसमें रखे गए थे, आप देखेंगे कि व्याख्या में हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी उसमें मेंशन की हैं जो बिल्कुल नवीन है और जो बहुत ही जो ऑथेंटिक या जिसको कहें कि प्रमाणिक पुस्तकों के आधार पर हमने वो व्याख्या देने की कोशिश उसमें की है। तो आप चाहें तो उसको भी ले सकते हैं महज हंड्रेड रुपीज़ अदा करके। तो आज हम इसमें देखिए पढ़ने जा रहे हैं लोहिया दर्शन वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले जान लेते हैं लोहिया दर्शन के बारे में। या जो लोहिया दर्शन है, देखिए नाम से ही पता चल रहा है, जिस तरीके से गांधी दर्शन गांधी के आधार पर था, उसी तरीके से जो आपका लोहिया दर्शन है ये राम मनोहर लोहिया के जो विचार थे उनको जब आगे प्रसारित किया गया तो उनके जो विचार हम आत्मसात कर रहे हैं या जो उन्होंने अपनी विचारधारा रखी उसको नाम दिया गया लोहिया दर्शन। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें लोहिया के जन्म की कि कहाँ पर उनका जन्म हुआ था, कब उनका जन्म हुआ था, ये चीज़ समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप देखते हैं प्रीवियस ईयर पेपर में भी कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं कि इनका जन्म कब जाते रहे हैं, कि कब इनका जन्म हुआ है, या फिर आपका इनका जो जन्म स्थान है देखिए वो कहाँ पर है। तो आपने देखा होगा कि आप या तो आपको जो रीतिकालीन कवि हैं उनके जन्म स्थान के बारे में पूछा जाता है, या जो आपके संत ज्ञान मार्गी काव्यधारा के जो कवि हैं, आपने देखा होगा प्रीवियस ईयर पेपर में वैसा प्रश्न पूछा गया है कि इनके जन्म स्थान के साथ इनको सुमेलित कीजिए। तो जितने भी आपके Lohiyavad या अम्बेडकरवाद या दूसरा गांधीवाद है, इनमें जो प्रमुख व्यक्ति हैं उनके जन्म स्थान के बारे में पूछा जाए मिलान के लिए तो हो सकता है इस तरीके से पूछा जा सकता है, तो इसलिए आपको तैयार रहने की ज़रूरत है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, यहाँ से इस तरीके से ही प्रश्न बनने की संभावना अभी तक है। इनके जो प्रमुख विचार हैं उनके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी होना ज़रूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि इनका जन्म कब हुआ था, 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद जनपद के अकबरपुर में इनका जन्म हुआ था 1910 में 23 मार्च में। और 23 मार्च का दिन अपने आप में ही महत्वपूर्ण दिन है क्योंकि 23 मार्च 1931 के दिन भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी के तख्ते पर चढ़ाया गया था 23 मार्च 1931 को, ठीक है, शहीदी दिवस। और उसी दिन इनका क्या माना जाता है कि जन्म माना जाता है 1910 को उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद आपका जो ज़िला है वहाँ पर, जिसको अंबेडकर नगर जनपद के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो हो सकता है अंबेडकर नगर जनपद में किसका जन्म हुआ है, इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो वहाँ पर अंबेडकर करके नहीं बल्कि लोहिया करके आना है। ठीक है, तो फैज़ाबाद जनपद के अकबरपुर गांव में इनका जन्म हुआ था। एक चीज़ ये महत्वपूर्ण चीज़ है। दूसरा है देखिए कि 1934 में ये कांग्रेस सोशलिस्ट साप्ताहिक पत्र का इन्होंने संपादन किया। तो जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इनके संदर्भ में वही मैं आपके बीच में रखने जा रहा हूं कि इन्होंने क्या किया। 1934 में जो कांग्रेस सोशलिस्ट साप्ताहिक पत्र था उसका इन्होंने संपादन भी किया है और 1955 में भारतीय समाजवादी दल का निर्माण इन्होंने किया था। तो आगे हम पूरे के पूरे जो समाजवादी लोहिया है या लोहिया का जो समाजवादी दृष्टिकोण है वो इसी के आधार पर चलता है कि इन्होंने 1955 में जो भारतीय समाजवादी दल का निर्माण किया है। विस्तार से हम आगे उसको पढ़ेंगे कि जो इनका समाजवादी दृष्टिकोण किस तरीके का है। ठीक है, और उन्नीस में ये लोकसभा के सदस्य भी बने थे। तो ये जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी राम मनोहर लोहिया के संदर्भ में, है ना। और एक महत्वपूर्ण चीज़ और है देखिए कि वे हिंदी भाषा को राजभाषा बनाने के समर्थक थे और ये अंग्रेजी हटाओ आंदोलन भी इन्होंने चलाया था। आपके जो राम मनोहर लोहिया जी रहे हैं और ये हिंदी प्रेमी माने जाते हैं। हिंदी भाषा को राजभाषा बनाने के ये समर्थक थे और आपका साथ ही साथ राष्ट्रभाषा भी ये क्या समझ मानते थे कि हिंदी होनी चाहिए, मातृभाषा ही होनी चाहिए, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें लोहिया के बारे में थी। इनका जन्म और ये कांग्रेस सोशलिस्ट साप्ताहिक पत्र के संपादक भी थे और भारतीय समाजवादी दल का इन्होंने निर्माण किया। उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने लोकसभा सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला, ठीक है। और हिंदी को राजभाषा बनाने के समर्थक थे। इनकी जो प्रमुख रचनाएं थी, देखिए, न सिर्फ ये एक राजनेता रहे हैं बल्कि अच्छे लेखक भी माने जाते हैं। इन्होंने क्या क्या लिखा है देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें एस्पेक्ट्स ऑफ सोशलिस्ट पॉलिसी, इन्होंने 1952 में ये लिखी थी ये पुस्तक इनकी, देखिए एस्पेक्ट्स ऑफ सोशलिस्ट पॉलिसी। तो इसमें इनकी जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हम देखेंगे आगे कि इन्होंने इसमें कौन सी जो ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें इन्होंने कही है। देखिए जो समाजवाद की बात इन्होंने किसमें कही है, इसी पुस्तक में इन्होंने कही है, जो एस्पेक्ट्स ऑफ सोशलिस्ट पॉलिसी है 1952 में इसको इन्होंने लिखा था। इसके बाद इनकी जो दूसरी रचना है देखिए इक्विडिस्टेंट थ्योरी थ्योरी, तो इसकी रचना इन्होंने 1953 में की थी, ठीक है। तो एक और महत्वपूर्ण रचना इनकी ये है। और तीसरी है देखिए व्हील ऑफ हिस्ट्री, तो व्हील ऑफ हिस्ट्री इन्होंने लिखा था 1955 में, ठीक है। तो देखिए बावन, तिरपन, पचपन। फिर अगली जो इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक थी देखिए मार्क्स गांधी एंड सोशलिज्म, तो मार्क्स गांधी एंड सोशलिज्म ये इन्होंने उन्नीस सौ तिरसठ में लिखी थी, है ना। और अगली जो प्रमुख चीज़ है देखिए मार्क्स गांधी और जो सोशलिज्म, गांधी एंड सोशलिज्म जो इनकी पुस्तक है, इसमें इन्होंने देखा है, आप देखेंगे कि जो आपका गांधीवाद है या आपका जो मार्क्सवाद है, इससे ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित माने जाते हैं। और इनको ये क्या समझते थे कि एक तरीके से इनके प्रेरणा स्रोत हैं, इनसे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें सीखी है और इनके मिश्रण की बात इन्होंने अपने विचारों में कही भी है। और ये मार्क्स गांधी एंड सोशलिज्म जो पुस्तक है उन्नीस सौ तिरसठ में इन्होंने लिखी थी। और लास्ट में देखिए ये यहाँ पर रखा है फ्रेगमेंट्स ऑफ वर्ल्ड माइंड, तो फ्रेगमेंट्स ऑफ वर्ल्ड माइंड इन्होंने ये लिखी थी सबसे पहले। वैसे इसका जो डेट है देखिए ये है 1949, तो उन्नीस सौ उनचास में इन्होंने इस पुस्तक की रचना की है। तो ये था लोहिया, राम मनोहर लोहिया के बारे में थोड़ी सी संक्षिप्त सी जानकारी कि इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी थी, इनका जन्म कब हुआ था, कौन कौन से कार्य इन्होंने किए हैं। तो ये था राम मनोहर लोहिया के बारे में। चलिए अब हम देख लेते हैं कि इसके पश्चात जो इनका समाजवादी दृष्टिकोण था या जो Lohiyavad में जो महत्वपूर्ण चीज़ थी वो कौन सी थी, इनका समाजवादी दृष्टिकोण माना जाता है। तो देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए मार्क्सवाद और गांधीवाद को अपना आदर्श मानकर इन्होंने समाजवाद का निर्माण किया था, ठीक है। तो देखिए किसको ये मानते थे अपना आदर्श, आपका जो गांधीवाद था और आपका मार्क्सवाद था, ठीक है। इन्होंने इनको इन्होंने क्या माना, आदर्श माना और उन्होंने समाजवाद का निर्माण किया है, है ना। तो जो राम मनोहर लोहिया थे देखिए वो देश के समाजवादी आंदोलन का प्रतिनिधित्व इन्होंने ही किया था। और वे कहते भी हैं देखिए कि गांधी तथा मार्क्स के पास सीखने के लिए बहुमूल्य कोष है कि जो आपका गांधी है, आपका जो कार्ल मार्क्स है, उनके पास जो सीखने के लिए आपका बहुमूल्य कोष है। अगर आप उनके बारे में पढ़ते हैं तो आपके पास बहुत सारी चीज़ें स्वतः ही आ जाती हैं और कहाँ से आप उनके जो लूप होल्स हैं उनको आप कवर अप कर सकते हैं, उससे नई चीज़ ला सकते थे। और वही काम किसने किया था, राम मनोहर लोहिया ने किया हुआ है। तो लोहिया ने मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवादी व्याख्या को अपनाया, किंतु जो वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को इन्होंने स्वीकार नहीं किया है। तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है इस इनके संदर्भ में, ठीक है। तो कौन, ये देखिए कि ये जो मार्क्स का जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद था देखिए उसको तो इन्होंने स्वीकार किया, लेकिन मार्क्स का जो वर्ग संघर्ष था उसके सिद्धांत को ये स्वीकार नहीं करते हैं। वे वर्ग संघर्ष के जो सिद्धांत हैं देखिए उसको अनावश्यक और असंगत मानते हैं। जो कार्ल मार्क्स कहता है कि समाज जो है दो वर्गों में विभाजित है, एक शोषित वर्ग है, एक शोषक वर्ग है, ठीक है। तो ये कहते हैं यहाँ पर कि ये चीज़ नहीं है, जो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद की व्याख्या तो इन्होंने ठीक है, लेकिन वर्ग संघर्ष की जगह ये क्या मानते हैं, ये मानते हैं आपका जो जाति और वर्ग, ठीक है, इसमें संघर्ष चलता रहता है, ना कि वर्ग संघर्ष आपस में चलता रहता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं जहां पर थोड़ा सा ये कार्ल मार्क्स से क्या है उसको एक तरीके से अलग तरीके से पेश करते हैं, कार्ल मार्क्स से हटके अपना नया विचार, ठीक है। तो इनका मानना है कि जाति और वर्ग में क्या है सतत संघर्ष चलता रहता है। और यही चीज़ हम देखते हैं कि यदि जाति दक्षिणपंथी और स्थायी शक्तियों का प्रतिनिधित्व करती है और जो आपका सामाजिक गति, तो वर्ग किसका है, सामाजिक गतिशीलता का, ठीक है। दो चीज़ें हैं इसमें देखिए, एक तो इन्होंने जाति की बात कही है, ठीक है, दूसरा आपका वर्ग की बात इसमें कही है, ना कि वर्ग संघर्ष की। ये चीज़ आपने याद रखना है लोहिया के संदर्भ में। आगे देखिए, लोहिया ने पाश्चात्य समाजवाद के स्थान पर एशियाई समाजवादी विचारधारा पर बल दिया। तो देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। ये समाजवादी तो चाहते थे व्यवस्था, लेकिन कैसी समाजवादी व्यवस्था, जो आपका रूसी जो साम्यवाद था देखिए इसका इन्होंने क्या माना है कि ये पूरी तरीके से उसका विरोध करते नजर आते हैं। जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हैं देखिए इन्होंने क्या किया है, जो रूसी साम्यवाद था या समाजवाद था उसकी उन्होंने भर्त्सना की हुई है। और वो मानते हैं कि व्यक्तिगत स्वच्छंदता को औद्योगिक विकास के लिए कुचल दिया जाना बिल्कुल भी उचित नहीं है। उनकी मान्यता ये रही कि जो सत्य है उसकी विजय धूर्तता और छल छदम से नहीं हो सकती, ये मानते थे आपके राम मनोहर लोहिया जी। तो इसीलिए मानते हैं कि यहाँ का जो पाश्चात्य समाजवाद के स्थान पर एशियाई समाजवाद है कि हर एक जो देखिए इनका मानना ये था कि जो आपका पाश्चात्य समाजवाद है वो यहाँ के समाजवाद से थोड़ा सा भिन्न है, क्योंकि यहाँ की परिस्थितियाँ पश्चिमी देशों की परिस्थितियों से क्या है, भिन्न थी, है ना। इसलिए जो लोहिया थे वो समाजवाद को नए ढंग से देखते थे और उसके स्थान पर नवीन समाजवाद की ये स्थापना करना चाहते थे। ये इनकी महत्वपूर्ण बात मानी जाती है। और नवीन समाजवाद के लिए जो इन्होंने अनिवार्य सुझाव दिए, देखिए कई बार परीक्षा में हो सकता है इनको पूछा जाए कि नवीन समाजवाद के अनिवार्य सुझाव कौन कौन से हैं या कौन कौन से इसमें शामिल नहीं हैं। तो ये मानते थे, देखिए सबसे पहले विश्व संसद की इन्होंने बात की थी और इसके आधार पर इनकी कई बार कोरी कल्पना भी इसको माना जाता है कि विश्व संसद। और दूसरा आता है देखिए विश्व के जीवन स्तर का सुधार, ये बात भी ये मानते थे। और तीसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ है, इनके जो नवीन समाजवाद के अनिवार्य सुझाव जो इन्होंने आवश्यक समझे थे वो थे उद्योगों व बैंकों का राष्ट्रीयकरण। तो ये सुझाव माने जाते हैं राम मनोहर लोहिया के, किसके संदर्भ में, आपके समाजवादी दृष्टिकोण के संदर्भ में, ठीक है। तो जो ये नवीन समाजवाद को स्थापित करना क्या है, एक तरीके से सरल नहीं माना जाता था, है ना, लेकिन फिर भी इन्होंने ये तीन चार सुझाव इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये था राम मनोहर लोहिया का जो समाजवादी दृष्टिकोण है, ठीक है। और आगे अब हम देखते हैं कि जो इसके पश्चात जो महत्वपूर्ण चीज़ इसमें आती है, देखिए वो आते हैं समाजवाद स्थापित करने के पीछे क्या कारण थे या इसका प्रयोजन क्या माना जाता है। तो देखिए अगर हम बात करें, देखिए समाजवाद को प्रतिष्ठित करने का इनका जो प्रयोजन था वो क्या था, वो एक आदर्श समाज चाहते थे, ठीक है। उनका मानना ये था कि भारत में जो व्याप्त जो सामाजिक विषमता और भारतीय समाज के पतन हेतु जो जिम्मेदार चीज़ है, ठीक है, कि इसीलिए जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी देखिए जिनकी वजह से जो समाजवाद स्थापित करना ज़रूरी हो गया था, वो थी आपकी कि आपके हमारे यहाँ पर क्या था, जो सांप्रदायिकता अपने चरम पर थी, ठीक है, वर्ण अथवा जाति का आधार, तो जाति प्रथा समाजवाद के मार्ग की सबसे बड़ी बाधा मानी जाती रही है, ठीक है। तो इन सब समस्याओं को देखिए जिसमें लिखा भी गया है, सांप्रदायिकता, जाति प्रथा, नर नारी असमानता, छुआछूत, रंग भेद आदि जो सामाजिक कुरीतियाँ हैं उन पर ये कड़ा प्रहार करना चाहते थे आपके राम मनोहर लोहिया जी, और इसी के चलते ही इन्होंने समाजवाद स्थापित करने का विचार किया, ठीक है। वे मानते थे कि सामाजिक समानता आर्थिक समानता से अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। देखिए एक चीज़ महत्वपूर्ण है कि जो सामाजिक समानता है वो आर्थिक समानता से कई गुना महत्वपूर्ण है, और इसके लिए आप देखेंगे कि इन्होंने बहुत सारे सुझाव भी इसमें दिए हुए हैं कि आपका जो जाति प्रथा की समाप्ति के लिए लोहिया ने क्या किया कि सहभोज मतलब साथ में खाना खाना और अंतर्जातीय विवाह करने का इन्होंने सुझाव भी दिया था। तो इसलिए माना जाता है कि इन्होंने समाजवाद को प्रतिष्ठित करने का जो आ, काम किया हुआ है। वे लोकतंत्र के बिना समाजवाद का समाजवाद को अधूरा मानते थे। तो वे देखिए इसको मानने के, इसको पूरा करने के लिए या समाजवाद स्थापित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ किसको मानते थे, वो लोकतंत्र को ही मानते थे कि प्रजातंत्र जो है, लोगों का जो शासन है, वही चीज़ क्या है, इसको लागू कर सकता है आपके समाजवाद को, है ना। और व्यक्ति की जो राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए उन्होंने क्या किया, चौखंभा योजना प्रारंभ की थी, ठीक है। तो चौखंबा योजना उन्होंने प्रारंभ की थी। और उससे पहले अगर हम बात करें देखिए समाजवाद स्थापित करने के लिए इन्होंने कौन-कौन से दिए थे जो आपकी संकल्पना की थी। सबसे पहले इसमें मैंने आपको बताया जाति प्रथा, जो जाति व्यवस्था थी उसका इन्होंने विरोध किया, ठीक है। वर्ण और जाति के आधार पर इन्होंने उसको ख़त्म करने के लिए क्या किया, आपका जो अंतर्जातीय विवाह है, सहभोज, उसका समर्थन किया, उसका सुझाव किया इन्होंने। समान अवसरों के बजाय विशेष अवसरों की व्यवस्था करने से जाति प्रथा की जड़ों पर प्रहार किया जाना चाहिए, ये मानते थे राम मनोहर लोहिया। और अगली जो महत्वपूर्ण चीज़ थी देखिए, जैसे अस्पृश्यता हिंदू जाति पर कलंक के समान है, जो छुआछूत है देखिए, ये मानते थे कि एक कलंक के समान है और इसी की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भारत की किरकिरी होती रहती है, ठीक है, ये मानते थे आपके राम मनोहर लोहिया। और ये स्त्री पुरुष को भी समान आ, समझते थे और इसलिए इन्होंने क्या किया, स्त्रियों के लिए पुरुषों के समान शिक्षा पर भी बल दिया था, ठीक है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो समाजवादी समाज की संकल्पना या इसके जो समाजवाद स्थापित करने के प्रमुख प्रयोजन माने जाते हैं, ठीक है। तो और एक और महत्वपूर्ण चीज़ जो हालांकि हम पहले भी पढ़ चुके थे कि इसमें अंग्रेजी हटाओ आंदोलन का नाम भी ले जाता है कि जो भारत है वो भाषाई विषमता को समाप्त करने का प्रयास इन्होंने इसमें करने की कोशिश की गई थी और सबसे बड़ा काम जो है अंग्रेजी हटाओ आंदोलन ही इसमें इनका माना जाता है और रंगभेद को जो ये मानवता विरोधी मानते थे, ठीक है। तो इसको भी ये समाप्त करना चाहते थे। ये जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं इन पर इन्होंने बल दिया है। और व्यक्ति की जो राजनीतिक स्वतंत्रता है देखिए, उसके लिए इन्होंने चार खंबा या जिसको चौखंबा योजना कहते हैं या फोर पिलर व्यवस्था है ना, चौखंबा शासन व्यवस्था, इसकी योजना का इन्होंने प्रारंभ किया था। तो आइए अब हम देख लेते हैं कि जो आपका चौखंबा योजना है वो क्या-क्या चीज़ हैं, उसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें मानी जाती हैं, ठीक है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि चौखंबा योजना में कौन-कौन सी चीज़ें हैं और कौन-कौन सी शामिल नहीं है, इस तरीके से प्रश्न बन सकता है। तो यहाँ पर देखिए, इस योजना में इन्होंने राजनीतिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया। चौखंबा योजना के अंतर्गत ग्राम, मंडल, प्रांत व केंद्र, इन शक्तियों का विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया, ठीक है। देखिए कौन कौन सी चीज़ें हैं, ग्राम, मंडल, प्रांत और केंद्र। तो ये चीज़ें इसमें हैं, ग्राम, मंडल, प्रांत और केंद्र। सबसे नीचे क्या आएगा आपका, ग्राम, मंडल, उसके ऊपर प्रांत, फिर लास्ट में आपका केंद्र आएगा। तो हो सकता है सीक्वेंस में लगाने को इनको इस तरीके से दे दिया जाए, आगे पीछे करके दे दिया जाए। तो आप एक चीज़ ये नोट डाउन कर लीजिएगा कि ये जो चार चीज़ें हैं इनको आपने क्या करना है, सही तरीके से याद रखना है कि सबसे पहले ग्राम आएगा, उसके बाद मंडल, उसके बाद प्रांत, उसके बाद केंद्र, ठीक है। और शक्तियों के विकेंद्रीकरण का इन्होंने सुझाव दिया। लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत नीचे से ऊपर होना चाहिए, न कि ऊपर से नीचे की ओर। मतलब व्यक्ति से क्या है, व्यष्टि से समष्टि की ओर, एक व्यक्ति से समाज की ओर, ठीक है, न कि ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है, शासन से व्यक्ति तक नहीं बल्कि व्यक्ति से शासन तक। इस तरीके से आपने ये याद रखना कि इन्होंने शक्तियों का विकेंद्रीकरण इस तरीके से किया है। और ये चीज़ इन्होंने कहाँ पर कही है, देखिए चौखंबा जो आपका योजना है इसका जिक्र इन्होंने कहाँ कर किया है, अपनी जो कृति है देखिए सबसे पहली जो रचना हमने इनकी कही थी एस्पेक्ट्स ऑफ सोशलिस्ट पॉलिसी है ना, इसमें इन्होंने ये चीज़ कही है चौखंबा शासन पर इन्होंने विचार किया है, जिसमें निम्न स्तर पर ग्राम व मंडल, उसके ऊपर राज्य या प्रांत तथा सबसे ऊपर केंद्र सरकार की इकाई होगी, है ना। ये चीज़ इन्होंने इसमें कही है। यह एक संघात्मक व्यवस्था होगी। तो कैसी व्यवस्था होगी? ये संघात्मक व्यवस्था होगी। सबसे पहले जिसमें क्या होगा, आपका गांव आएगा, फिर आपका मंडल आएगा, फिर आपका प्रांत और लास्ट में आपका केंद्र माना जाएगा। तो ये थी इनकी चौखंबा योजना। देखिए आगे कहते हैं कि इस शासन में क्या होगा, राज्य की जो सशस्त्र सेना है वो केंद्र के अधीन, जबकि सशस्त्र पुलिस प्रांत व अन्य पुलिस के इसके अंतर्गत आएगी, आपके मंडल या ग्राम के अधीन होगी। तो हो सकता है इसको भी मिलान में पूछा जा सकता है कि चौखंबा शासन में राज्य की जो सशस्त्र सेना है वो किसके अधीन आएगी, केंद्र के अधीन आएगी, या फिर पुलिस किसके अंतर्गत, प्रांत व अन्य पुलिस जो है वो ग्राम मंडल के अधीन होगी। शासन का जो मुख्य उद्देश्य होगा वो होगा व्यक्ति की राजनीतिक, सांस्कृतिक व आर्थिक स्वतंत्रता प्रदान करना है शासन का उद्देश्य। ठीक है, उन्होंने भारतीय संघात्मक शासन का विरोध किया जो विकेंद्रीकरण पर आधारित है। ठीक है, तो देखिए जो भारतीय संघात्मक शासन का इन्होंने क्या किया है, विरोध किया है, जो किस पर आधारित है, विकेंद्रीकरण पर आधारित है। उनके अनुसार भारत में जिलाधिकारी और जनपद प्रशासन भी केंद्रीकरण पर ही आधारित है, जो लोकतंत्र और स्वतंत्रता के लिए नकारात्मक माना जाता है। ठीक है, तो ये कौन मानते हैं, ये आपके राम मनोहर लोहिया हैं और ये इनका चौखंबा योजना मानी जाती है। तो ये थी महत्वपूर्ण चीज़ें जो राम मनोहर लोहिया के संदर्भ में थी, जो चौखंबा योजना थी। हो सकता है इस तरीके से पूछा जा सकता है कि चौखंबा योजना क्या सिद्धांत या चौखंबा योजना शासन व्यवस्था किसने अपनाई, ये, ये थे आपके राम मनोहर लोहिया जी, इसको भी आपने याद रखना है। चलिए अगला हम अब इसके पश्चात देख लेते हैं कि इसके अलावा इन्होंने सप्त क्रांति पर भी जोर दिया है। कौन कौन सी वो सात क्रांतियों की बात ये करते थे ये हम देख लेते हैं। सप्त क्रांति का संबंध किससे था, ये भी आपका लोहिया दर्शन के संदर्भ में माना जाता है। तो डॉक्टर लोहिया ने सात क्रांतियों की अवधारणा प्रस्तुत की थी। को कौन कौन सी सात क्रांतियों की बात ये करते थे, देखिए इनमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है, देखिए नर नारी की समानता के लिए इन्होंने क्या किया, सप्त क्रांति की बात कही है ना, जो सबसे पहले चीज़ इसमें थी नर नारी की समानता के लिए। ठीक है, दूसरा आता है रंग भेद के कारण राजकीय, आर्थिक तथा वैचारिक असमानता के विरुद्ध संघर्ष या फिर क्रांति। ठीक है, रंग भेद के कारण क्या है आपका जो राजकीय, आर्थिक और वैचारिक असमानता के विरुद्ध ये क्या करना चाहते थे, क्रांति की बात करते थे। और तीसरी है देखिए संस्कारगत जन्म जाति प्रथा के विरुद्ध तथा पिछड़े वर्गों को विशेष अवसर प्रदान करने के लिए क्रांति। ठीक है, अगला है देखिए पर्दे की गुलामी के खिलाफ स्वतंत्रता तथा विश्व लोक राज्य के लिए व्यक्तिगत पूंजी संबंधी विषमताओं के विरुद्ध तथा आर्थिक समानता के लिए क्रांति। नेक्स्ट है निजी जीवन में अनधिकार आवश्यक हस्तक्षेप के विरुद्ध तथा लोकतंत्रीय पद्धति के लिए क्रांति। और आखिरी जो लास्ट आता है देखिए, अस्त्र शस्त्रों के विरुद्ध तथा सत्याग्रह के लिए क्रांति। तो ये जो सप्त क्रांति के बारे में भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि सात क्रांतियों में से कौन सी चीज़ें इसमें शामिल हैं या कौन कौन सी बातें इन्होंने सप्त क्रांति के अंतर्गत नहीं कही हैं। तो आप चाहें तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, या फिर अगर आपको इसको पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, वहां पर हम इसकी पीडीएफ भी आपको मुहैया करवा देंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक भी दे दिया जाएगा। तो ये थे राम मनोहर लोहिया के जो दर्शन, लोहिया दर्शन से रिलेटेड जो सप्तक्रांति का सिद्धांत या सप्तक्रांति पर एक दृष्टि कि कौन-कौन सी महत्वपूर्ण जो सात क्रांतियां हैं। इसके पश्चात अब आखिर पे हम देख लेते हैं इनका जो समाजवादी अर्थव्यवस्था है उसके बारे में हम देख लेते हैं कि आर्थिक व्यवस्था या आर्थिक विकास के बारे में भी इन्होंने कुछ एक चीज़ें, महत्वपूर्ण चीज़ें कही थी। जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दी। देखिए, समाज से आर्थिक विषमता को दूर करने के लिए लोहिया ने कुछ सुझाव दिए थे, वो कौन कौन से हैं देखिए, पांच सुझाव हैं। इनमें से मेनली उत्पादन मूल्य से विक्रय मूल्य डेढ़ गुणे से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखना है कि जो उत्पादन मूल्य है वो विक्रय मूल्य से कितना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, डेढ़ गुने से अधिक नहीं होना चाहिए। ये पहली महत्वपूर्ण चीज़ इसमें थी। दूसरी चीज़ है कि औसत आय में निरंतर वृद्धि होती रहनी चाहिए। कृषि क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन किए जाएं, सिंचाई सुविधा में वृद्धि हो, भू अन्न सेवा का निर्माण हो, जो बेकार पड़ी भूमि को कृषि योग्य बनवाए, ठीक है। तो ये इनकी समाजवादी जो अर्थव्यवस्था थी उसके बारे में इन्होंने जो सुझाव दिए हैं आर्थिक विषमता को दूर करने के लिए, उसमें ये चीज़ ये मानते हैं कि जो औसत आय में क्या होनी चाहिए, लगातार वृद्धि होती रहनी चाहिए और कृषि क्षेत्र में जो है परिवर्तन क्रांतिकारी किए जाएं, ठीक है, जिससे जो है कृषि को, भूमि को क्या है कृषि योग्य बनाया जाए, जिसमें आपका सिंचाई और अन्न सेवा का निर्माण जो जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर बता दी गई हैं। नेक्स्ट देखिए, उत्पादन के साथ साथ वितरण की व्यवस्था को संतुलित बनाया जाए कि आपका जो उत्पादन तो होगा ही होगा, उसके साथ जो आपका वितरण है उसकी व्यवस्था को भी क्या है सुदृढ़ किया जाना चाहिए। अन्न बांटो आंदोलन पर बल दिया तथा राज्य की ओर से मुफ्त रसोई घर स्थापित करने की जो सलाह भी इन्होंने दी है और अनाज के व्यापार का समाजीकरण करते करने का भी इन्होंने सुझाव दिया है। तो ये था इनका जो समाजवादी दृष्टिकोण या समाजवादी अर्थव्यवस्था, ठीक है, समाजवादी अर्थव्यवस्था की बात राम मनोहर लोहिया जी ने की थी। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें, एक तो सप्तक्रांति की बात इसमें हो गई, समाजवादी अर्थव्यवस्था की बात इसमें आ गई, ठीक है, लोहिया और आपका जो इसके बाद गांधी और आपका जो मार्क्सवाद है, इन दोनों के मिश्रण से इन्होंने इस नवीन समाजवाद को स्थापित करने की कोशिश की थी, है ना। जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी है। हो सकता है इसमें मार्क्सवाद और आपका जो गांधी दर्शन को इसके साथ रिलेट करने के लिए कहा जाए, तो अगले लेक्चर में हम कोशिश करेंगे या तो उसके साथ इनको रिलेट करके लाएंगे या फिर जो इनसे रिलेटेड और महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं तो प्रश्नों के जरिए भी हम उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो लेकिन एक बार आप ज़रूर इसमें देख लीजिएगा कि आपका जो लोहिया है और दूसरा आपका जो गांधी दर्शन है या आपका मार्क्सवाद मार्क्सवादी दर्शन है, उसमें कौन कौन सी समानताएं हैं, कौन कौन सी भिन्नता हैं। आखिर में हम इसको आपका कंपेरेटिवली इनको स्टडी करने की कोशिश करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। इसमें महत्वपूर्ण जो चीज़ें थी, एक और चीज़ है देखिए, समाजवादी जो जो आपका लोहिया दर्शन है उसमें जो सामाजिक परिवर्तन की पद्धति है, देखिए जो लोहिया का मानना ये था कि जो सामाजिक परिवर्तन के लिए संघर्ष का रास्ता अपनाना चाहिए। ठीक है, तो जहाँ पर हम देखते हैं कि गांधी दर्शन में एक चीज़ ये कही गई थी कि सारी की जो सारी चीज़ें वो बदलाव की बात करते थे तो वो अहिंसा के बारे में करते थे, लेकिन लोहिया इसमें क्रांति की बात भी करते हैं कि आपका जो अगर कोई चीज़ अहिंसा से नहीं मिल रही है लेकिन उसके लिए अगर आपको हिंसा का रास्ता अपनाना पड़े तो वो भी अपनाया जा सकता है। लेकिन यह जो संघर्ष वो मानते थे वो समाजवादी यूरोपीय के संघर्ष से भिन्न होगा। जैसे कि हमने पहले भी कहा था कि जो रशियन साम्यवाद था या रशियन जो समाजवाद था उससे इन्होंने भिन्न समाजवाद की बात कही थी, क्योंकि यहाँ की जो परिस्थितियाँ थी वो अलग हैं। ठीक है, और संघर्ष के इन्होंने तीन प्रकार माने हैं, देखिए फावड़ा, मत तथा जेल। तो ये किससे संबंधित है ये भी पूछा जा सकता है कि फावड़ा, मत और जेल संघर्ष के तीन प्रकार किसने दिए हैं, तो ये आपके राम मनोहर लोहिया जी ने ही दिए हैं। फावड़ा से उनका मतलब था आपकी कर्मशीलता का, कि आपको कर्मशील होना है। दूसरा मत का मतलब था आपका जनतंत्र का, और जेल का मतलब है बुराई के प्रति उस विरोध। ठीक है, तो ये तीन महत्वपूर्ण चीज़ें हैं संघर्ष की। ठीक है, फावड़ा, मत और आपका जेल। तो ये था आपका राम मनोहर लोहिया और लोहिया दर्शन की महत्वपूर्ण चीज़ महत्वपूर्ण चीज़ें। अगर इन इस लेक्चर में मुझसे कुछ एक गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं हमें और अपने विचार साझा कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नवीन तथ्य हैं, इसके अलावा कुछ अन्य जानकारी है, तो वो भी हमारे दर्शकों, हमारे सभी जो भी हिंदी साहित्य की तैयारियां कर रहे हैं यूजीसी नेट की, उनके साथ साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।